Hi everyone, it's me Anjali Verma, your educator. और आज के इस वीडियो में हम लोग class 9th chemistry का जो फर्स्ट चैप्टर है उसका फर्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो कि है physical nature of matter. तो लास्ट वीडियो में, इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था इन डिटेल कि मैटर आखिरकार क्या होता है, ठीक है। तो वहाँ हमने देखा था anything that has mass and occupies space, which means anything that has some volume, उसी को हम क्या कहते हैं, उसको हम मैटर कहते हैं। तो मैटर की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं? सबसे पहले मास होना चाहिए, स्पेस ऑक्यूपाई करनी चाहिए। तो हमने कहा स्पेस तो वो ऑक्यूपाई कर रही है, ठीक है। अब ये जो स्पेस ऑक्यूपाई हो रही है ना, जैसे मान लो यहाँ पर कोई भी मैटर है, इसमें स्पेस ऑक्यूपाइड है, तो सबसे पहली बात तो ये जो मैटर है ये आखिरकार किन चीज़ों का बन रहा है, तो किन चीज़ों का बनता है ये भी मैंने डिटेल में आपको बताया था। बहुत ही छोटे छोटे स्मॉल पार्टिकल्स का मैटर बना होता है और इन स्मॉल पार्टिकल्स को हम आखिरकार क्या बोलते हैं, इन स्मॉल पार्टिकल्स को हम बोलते हैं atoms. So small minuscule particles make up matter and these small particles they are known as atoms. Atoms क्या होते हैं? बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं। छोटे छोटे एटम्स जो हैं वो जब मिलेंगे आपस में तो बड़ी सी एक बिल्डिंग बनेगी, ठीक है। और वो बिल्डिंग क्या है? वो बिल्डिंग है हमारे मैटर की, ठीक है। समझ में आ गया? तो सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि जो हमारा मैटर होता है that is made up of very very small tiny particles which are known as atoms, ठीक है। और दूसरा क्या है कि ये जो पार्टिकल्स हैं, ठीक है, ये जो स्मॉल पार्टिकल्स प्रेजेंट है ना, इनके बीच में कुछ ना कुछ स्पेस डेफिनेटली रहती है। जैसे अगर पानी है तो पानी के molecules they are attracted towards each other, ठीक है, एक दूसरे से अट्रैक्ट तो करते हैं बट फिर भी यहाँ पर कुछ ना कुछ स्पेस बची ही रहती है, ठीक है। Due to the space between them, due to the space between the particles, ठीक है, ये जो पार्टिकल्स होते हैं ये अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को। हमने तीन स्टेट्स देखी, solid, liquid and gas. Solid में क्या होता है, ये जो पार्टिकल्स हैं ये बहुत ही स्ट्रांगली अट्रैक्टेड रहते हैं because they have a very strong force of attraction. और ये स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसलिए है बिकॉज यहाँ पर ये जो स्पेस है ना ये बहुत ही लेस है, ठीक है, the space is very very less, बहुत ही कम स्पेस इनके बीच में होती है। स्पेस कम है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मैक्सिमम यहीं पर होता है, सबसे ज्यादा होता है। फिर लिक्विड में जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े दूर दूर होना स्टार्ट कर देते हैं, तो यहाँ पर there is a larger space between the particles, ज्यादा स्पेस यहाँ पर है जिसकी वजह से इससे कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में होता है। देन थर्ड, गैसेस में तो पार्टिकल्स जो हैं वो बिल्कुल ही रैंडमली ओरिएंटेड रहते हैं and they have a lot of space, बहुत सारी स्पेस होती है इन पार्टिकल्स के बीच में, due to which the gaseous particles they have the least force of attraction. Clear हो गए दो पॉइंट। सबसे पहले जो हमारा मैटर है किसका बना है? स्मॉल पार्टिकल्स का, जिनको हम क्या बोलते हैं? एटम्स बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो स्मॉल पार्टिकल्स हैं इनके बीच में स्पेस होती है, ठीक है, and also they have some force of attraction. Space और force of attraction inversely proportional है। स्पेस ज्यादा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है। स्पेस कम है between the particles, force of attraction ज्यादा है। क्लियर हो गया? तो ये पॉइंट्स हमने देख लिए हैं। अब देखो यहाँ पर ये एक्टिविटी 1.1 हमारे एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, इसको देख लेते हैं। हम 100 ml बीकर ले रहे हैं। Fill half the beaker with water and mark the level of water, ठीक है। मान लो यहाँ पर मैंने पानी भर दिया, तो ये पानी भर दिया and this is the level of water, ठीक है, ये है level of water. Dissolve some salt sugar with the help of a glass rod. अब यहाँ पर हमने ना ग्लास रॉड ली, ठीक है, उसके बाद हमने क्या डाला है, हमने यहाँ पर शुगर या फिर सॉल्ट जो भी मुझे मिला, जैसे मुझे शुगर थोड़ी ज़्यादा पसंद है, मैंने इसमें शुगर डाल दी, ठीक है। फिर इसको हमने ग्लास रॉड से मिक्स करा। Observe any change in water level. एक बात बताओ मुझे, घर में ये चीज़ें तो करी होंगी ना, क्या ये कोई एक्टिविटी करने की बात है? नहीं, हम लोग तो करते हैं ना घर में, दूध में चीनी मिला देते हैं, पानी में चीनी मिला देते हैं, पानी में नमक मिला देते हैं। तो क्या वाटर लेवल में कोई चेंज आता है? क्या पानी बढ़ जाता है सडनली? नहीं ना, बिल्कुल नहीं बढ़ता है, वो तो घुल जाता है उसमें। तो हमें यही चीज़ ऑब्जर्व करनी है और इसका रीजन बताना है। What do you think has happened to the salt? Salt कहाँ गायब हो गया? जो सॉल्ट है ना वो डिजॉल्व हो गया। और ये जो सॉल्ट या फिर शुगर के पार्टिकल्स हैं, इन्होंने कौन सी स्पेस ऑक्यूपाई करी मुझे बताओ। उन्होंने वो स्पेस ऑक्यूपाई करी जो कि ऑलरेडी लेफ्ट थी बिटवीन द वाटर पार्टिकल्स। मतलब देखो ये माइक्रोस्कोपिक लेवल पे हम देख पाएंगे, ऐसे आंखों से तो नहीं देख सकते हैं, बट माइक्रोस्कोप से जब हम देखेंगे हमें पता चलेगा पानी के पार्टिकल्स ना काफी दूर दूर हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दूर दूर हैं तो क्या है, इनके बीच, इनके बीच में स्पेस प्रेजेंट है, ठीक है। There is some space which is left between the particles. ये जो शुगर हमने ऐड करी, ये जो सॉल्ट हमने ऐड करा, इन्होंने कौन सी स्पेस ऑक्यूपाई करी है? So they occupied the space which is left between the water particles, which means यहां पर से क्या कंक्लूजन निकलता है कि particles have some space between them. तभी तो दूसरा कोई हमारा मैटर आ रहा है वो जाके वही स्पेस को ऑक्यूपाई कर पा रहा है जो कि लेफ्ट ओवर है between the particles of that matter, जो कि इस केस में क्या है, पानी है, ठीक है। वेयर डज इट डिसअपियर? वो डिसअपियर इसलिए हुआ है पहली बात तो बिकॉज वो डिसॉल्व हो गया है, क्योंकि ये सॉल्यूबल होता है पानी में, ठीक है। सॉल्ट और शुगर दोनों ही पानी में सॉल्यूबल होते हैं, इसीलिए वो डिसअपियर हुए। और उन्होंने कौन सी जगह ऑक्यूपाई करी है? So they occupied the space which was left between the water particles. Does the level of water change? So no, पानी का जो लेवल है वो चेंज नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी पानी के मॉलिक्यूल्स के बीच में स्पेस थी जो कि शुगर या फिर सॉल्ट ने ऑक्यूपाई कर ली। समझ में आ गया? तो ये देखो यहाँ पर हमने पानी लिया, सॉल्ट इसमें डाल दिया, फिर उसके बाद हम मिक्स करेंगे तो ये पूरा अच्छे से घुल जाएगा, ठीक है। When we dissolve salt in water या फिर sugar in water, particles of salt get into the spaces Between the particles of water. यही चीज मैंने अभी आप लोगों को एक्सप्लेन करी थी, ठीक है, ये भी हमारा हो गया। अब देखो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि कैसे हमें पता चल रहा है कि जो मैटर है वो बहुत ही स्मॉल पार्टिकल्स का बना होता है। अगेन एक एक्टिविटी है, इस एक्टिविटी में क्या करते हैं, पहले हम पानी लेते हैं, उस पानी में हम के एम एन ओ फोर मिलाते हैं। के एम एन ओ फोर क्या होता है, पोटेशियम परमैंगनेट होता है, ठीक है, पोटेशियम परमैंगनेट, और इसका फॉर्मूला ये है, इसका कलर होता है पिंक। तो जैसे ही मैंने ऐड करा तो यहाँ पर देखो पिंक कलर आ गया। कोई भी आप फूड कलर भी ऐड कर सकते हो, ठीक है, एक बार मैं दिखाती हूँ आपको यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। अ, जैसे यहाँ पर फूड कलर एडेड है तो यहाँ पर क्या हुआ, हमने, अ, फूड कलर डाला है तो इसमें एक कलर आ गया है। फिर आपको क्या करना है, आपने यहाँ पर हंड्रेड एम एल वाटर लिया था, आपने थोड़ा बहुत, बिकॉज ये पाउडर्ड फॉर्म में होता है, थोड़ा बहुत अमाउंट आपने क्या करा यहाँ पर डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पर से 10 एम एल ये कलर्ड पानी निकालोगे, ठीक है, दूसरा मैं कप लूंगी, 10 एम एल पानी इसका डाल दूंगी, फिर वापस मैं 90 एम एल पानी लूंगी, सिर्फ 90 एम एल। इस 90 एम एल में ये इससे जो मैंने 10 एम एल निकाला था ना वो इसमें डाल दूंगी, ठीक है, मिक्स हो गया। 90 एम एल ऑलरेडी था, 10 और डाल दिया, कितना हो गया, 100 टोटल हो गया इसके पास। फिर से मैं क्या करूंगी, इस वाले बीकर से वापस से 10 एम एल निकालूंगी, फिर यहाँ पर अगेन वही चीज 90 एम एल पानी लूंगी और यहाँ पर से जो 10 एम एल निकाला वो इसमें डाल दूंगी, टोटल हो जाएगा 100 एम एल। फिर से यही चीज रिपीट करते रहनी है, यहाँ पर 10 एम एल फिर से इससे निकालो, अगेन 90 एम एल पानी लो, इसमें डाल दो। अब ये हम कर क्यों रहे हैं और इससे मुझे क्या पता चलेगा, तो इसको देखो, यहाँ पर से मुझे ये पता चल रहा है कि यहाँ पर सबसे ज्यादा डार्क पिंक था, फिर lighter pink, lighter pink, lighter pink, but pink colour disappear कहीं भी नहीं हुआ। इससे मुझे क्या पता चलता है कि के एम एन ओ फोर के जो क्रिस्टल्स थे वो ऑलरेडी छोटे थे, ठीक है, उन छोटे पार्टिकल्स के अंदर भी there were millions of particles जो हमें दिखते भी नहीं हैं। तो एटम्स इतने छोटे होते हैं तभी जाके तो इवन मैं क्या कर रही हूँ, देखो इतना पानी निकालते जा रही हूँ, सिर्फ 10 एम एल पानी ले रही हूँ, इसमें भी बहुत ही कम अमाउंट होगा के एम एन ओ फोर का, कुछ ही पार्टिकल्स होंगे, still it is able to colour this 90 M L of water, which means the particles are very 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 small, जिनको हम देख नहीं सकते हैं, बट वो अपना इफेक्ट दिखा सकते हैं, तभी जाके तो जो कलर है वो फर्दर हमें दिखता जा रहा है, ठीक है। देख लेते हैं, this experiment shows that just a few crystals, हमने कुछ ही तो क्रिस्टल्स डाले थे, 2 या 3 क्रिस्टल्स आप यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है, uh, can colour a large volume of water, ठीक है, हंड्रेड थाउजेंड्स ऑफ लीटर भी आप ले सकते हो, 100 लीटर ले रहे हो, 100 मिलीलीटर ले रहे हो, वो इजीली उसको कलर कर सकता है। So we conclude that there must be millions of tiny particles. This is what I told you. बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिनको हम एटम्स कहते हैं, जिनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते।
ठीक है। In just one crystal of potassium permanganate which keep on dividing themselves into smaller and smaller particles. अगर ये छोटा सा पार्टिकल भी है तो ये फर्दर डिवाइड होता जाता है, इस तरीके से डिवाइड होता जाएगा जब तक ये और छोटा ना हो जाए, ठीक है। तो जो मैटर है बहुत ही छोटे, बहुत ही स्मॉल पार्टिकल से मिलके बना होता है and they have millions of tiny particles, ठीक है। तो यार ये लास्ट टॉपिक था, ठीक है। लास्ट तो क्या, actually this is the first topic, और फर्स्ट टॉपिक में दो ही चीज़ें हमें अच्छे से डिटेल में पढ़नी थी जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। So with this we end our today's video. I hope इस वीडियो से आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye everyone, take care and all the very best.